नमस्कार दोस्तों, आप सभी का lawsikho के दैनिक समाचार विश्लेषण में। चलिए आज हम द हिंदू से बात करने वाले हैं constitution के संबंध में कि क्या नया constitution बनाना अपने आप में भारत के लिए पॉसिबल है, उस बारे में हम बात करेंगे। इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। हाल ही में एक पॉलिटिशियंस की तरफ से, एक प्रदेश के सीएम की तरफ से ये कमेंट आया था कि नया constitution बनाना चाहिए, तो उस बारे में आर्टिकल बात करता है। उसके बाद में न्यूज़ अपडेट और Legal news है जो कि lawsikho की अपनी इनिशिएटिव है। तो चलिए आते हैं आर्टिकल की ओर। तो हाल ही में तेलंगाना के जो चीफ मिनिस्टर है उन्होंने ये कहा कि नया constitution बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि आए दिन यूनियन गवर्नमेंट जो है वो स्टेट की पावर को कर्टेल करते हैं, तो उसको देखते हुए एक हमें नए संविधान की, नए constitution की ज़रूरत है। तो इस आर्टिकल में बताया गया है कि जो स्टेटमेंट है अपने आप में कितना सही और कितना गलत है। अगर हम देखें तो हमें पता चलता है कि ये जो स्टेटमेंट है अपने आप में उनका कि सेंटर कहीं ना कहीं स्टेट की पावर्स को सप्रेस कर रहा है, ये अपने आप में सही है। कई बार देखने को मिलता है कि यूनियन गवर्नमेंट जो है वो स्टेट की शक्तियों पर यहाँ पे हस्तक्षेप करती है। यहाँ तक Supreme Court ने भी S R Bommai versus union, union of India और government of NCT of Delhi versus union of India के केस में दो दफे ये कहा है कि हाँ, यूनियन गवर्नमेंट ये करती है। तो Supreme Court ने, हमारे देश की न्यायपालिका ने खुद ये माना है। लेकिन यहाँ पर एक नया constitution बनाना अपने आप में आज के दिन में संभव नहीं है, क्योंकि जिस समय constitution बना उस समय हमें तीन सिद्धांत देखने को मिलते हैं। एक, उस समय परसुएशन स्पिरिट देखने को मिला, एकोमोडेटिव स्पिरिट देखने को मिला और टॉलरेंस देखने को मिली। उदाहरण के लिए बी आर अंबेडकर जो कि ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, इनको सबसे पहले चुना गया था बंगाल क्षेत्र से, वो बंगाल क्षेत्र जो आज के बांग्लादेश में है। तो पार्टीशन के बाद में उनकी सीट चली गई, लेकिन उसके बावजूद भी कांग्रेस को उनका महत्व पता था, तो उन्होंने उन्हें बॉम्बे प्रोविंस से उनको एक नई सीट दी और यहाँ पर उन्हें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का भाग बनाया। लेकिन यही चीज़ जो है हमें आज के समय नहीं देखने को मिलती है। आज के समय कास्ट, नेपोटिज्म ये एक बहुत बड़ा रोल निभाती है। आज अगर हम वार्ड लेवल की इलेक्शन भी देख ले, अगर किसी हम कॉरपोरेटर लेवल के या पंचायत की इलेक्शन भी देख ले, तो वहाँ पे कास्ट और नेपोटिज्म एक बहुत बड़ी भूमिका निभाती है। तो ऐसे समय में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली उस समय कितने निष्पक्ष तरीके से बनी थी, ये अपने आप में एक बड़ा उदाहरण है। उसके आसपास, उस सिद्धांतों के आसपास भी पहुंचना आज हमारे लिए संभव नहीं है। ड्राफ्टिंग कमेटी अगर किसी टॉपिक पे डिस्कशन करती थी या कुछ हस्तक्षेप हो जाता था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली या ड्राफ्टिंग कमेटी के डिबेट डिस्कशंस में, तो ये लोग बहुत अच्छा एक उदाहरण दिया है कि दो साल जो ग्यारह महीने और उसके ऊपर कुछ दिन ये जो सभा चली थी, यहाँ पर जब भी टाइम का वेस्टेज होता था तो अगले दिन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली पाँच मिनट पहले का भी अगर, पाँच मिनट का भी अगर यहाँ पर डिले होता है या टाइम वेस्ट होता है तो अगले दिन वो उस टाइम को कंपनसेट करते थे। सुबह जल्दी पहुँच के कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली शुरू की जाती थी और वो लंबे देर रात तक भी चलती थी। ऐसे भी उदाहरण देखने को मिलते हैं। लेकिन आज हम पार्लियामेंट में देखते हैं कि किस तरीके से समय व्यर्थ किया जाता है। कई बार आधे से ज़्यादा समय जो है वो हस्तक्षेप में ही यहाँ पर चले जाता है, कुछ ना कुछ यहाँ पर डिस्ट्रप्शंस में ही चले जाता है। उसके अलावा उस समय अगर हम देखें तो असेंबली में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो थी, इन्होंने अपने आप में काफ़ी हर एक मुद्दों पर काफ़ी अच्छे तरीके से हेल्दियर एक डिस्कशन किया, हेल्दियर डिबेट किया। अगर अपोजिशन से भी कोई अगर विचार आता है, कुछ विरोध होता है किसी प्रोविजन का, किसी आर्टिकल का, तो उसको सुना जाता था, उस पर चर्चा की जाती थी। अगर उसमें तथ्य हो तो उसे सम्मिलित किया जाता था, उनके सजेशंस को, उनकी राय को। अगर उसमें ऐसा तथ्य नहीं हो तो उसको डिबेट करके फिर उस चीज़ को रिजॉल्व किया जाता था। लेकिन आज के समय में कई बार ऐसा देखा जाता है, for example information technology act जो हमारे पास में है, ये कुछ ही मिनटों में पास हो गया था। ये ये बिल के रूप में जब आया था कुछ ही मिनटों में दोनों सदनों से पास हो गया था। उसके अलावा आए दिन ऐसे हमें कई कानून देखने को मिलते हैं। फार्म लॉस की भी अगर हम बात करें तो ये भी विदाउट डिस्कशन पास हो जाते हैं। तो यहाँ पर कई बार बिना अपोजिशन के ही बिल पास कर दिए जाते हैं। तो क्या इस तरीके से हम एक कॉन्स्टिट्यूशन बना सकते हैं? तो अगर हम आज की स्थिति देखें तो आज की स्थिति में ये बिल्कुल भी उपयुक्त नहीं ठहरता है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो एग्जीक्यूटिव और Judiciary के बीच में जिस तरीके से सम्मान पहले था, आज उस तरीके से नहीं है। बात करें आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट की, तो यहाँ पर आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट को एक स्पेशल प्रोविजन मिला है आर्टिकल 371 ई के अंतर्गत। यहाँ पर इन्हें स्पेशल प्रोविजन ये है कि अगर कोई ट्राइब्यूनल यहाँ पे ऑर्डर पास करता है तो उसे स्टेट गवर्नमेंट मॉडिफाई कर सकता है उस ऑर्डर को। अब यहाँ पे ट्राइब्यूनल के पास में, कई ट्राइब्यूनल्स के पास में हाई कोर्ट तक की पावर हो गई है। अब आप ये सोचिए कि हाई कोर्ट के द्वारा का जो कार्य है वो ट्राइब्यूनल कर रहा है और उसके उस ऑर्डर को यहाँ पर यहाँ पर मॉडिफाई किया जा सकता है। तो अपने आप में क्या ऐसी स्थिति में कॉन्स्टिट्यूशन बन सकता है क्या, ये सवाल उठाया है। उसके अलावा क्यों यूनियन के पास में एक ज़्यादा पावर स्टेट से हमें देखने को मिलती है, तो उसके जवाब में इस आर्टिकल में बताया गया है कि ड्राफ्टिंग कमेटी जब हमारा देश का कॉन्स्टिट्यूशन बना रही थी तो उस वक्त हमारे देश में 550 रियासत अलग अलग यहाँ पे राज्य रजवाड़े थे, अलग अलग छोटे छोटे राज्य थे। इन सबको एक सूत्र में बांधने के लिए ज़रूरी था कि हमारे पास में सेंटर जो हो, यूनियन जो है, वो एक स्ट्रॉन्ग यूनियन गवर्नमेंट हो। उसको देखते हुए यहाँ पे यूनियन को पावर थोड़ा ज़्यादा दिया गया है। उसके अलावा अगर इंक्रोचमेंट होता है स्टेट्स की पावर का, तो आप आर्टिकल 131 के अंतर्गत Supreme Court भी अप्रोच कर सकते हैं। उसके अलावा अगर बात करें तो आज जो सीएम बने हैं तेलंगाना, तेलंगाना कुछ वर्षों पहले राज्य नहीं था, आंध्र प्रदेश से अलग हटके ये राज्य बना।
आंध्र प्रदेश की असेंबली जब यूनाइटेड आंध्र प्रदेश की असेंबली थी तो उन्होंने इस कंसेप्ट को ही रिजेक्ट कर दिया कि तेलंगाना को नया राज्य नहीं बनाना था। वो पार्लियामेंट ही था कि पार्लियामेंट से ये एक कानून पारित होता है और उसके बाद में तेलंगाना एक अलग राज्य बनता है। तो अंत में बताया गया कि जिस राज्य के वो सीएम हैं उस राज्य के सीएम बनने के लिए भी जो यूनिटरी, जो यूनियन की पावर थी उसके थ्रू ही ये बने हैं। और उसके अंत में बताया गया है कि अगर स्टेट्स को अपना रिप्रेजेंटेशन बढ़ाना है तो ज़रूरत है कि लोगों को पार्लियामेंट में स्टेट जो हमारी लोकसभा है, जो पार्लियामेंट है, उसमें रीजनल पार्टीज के एमपीज को भेजना जरूरी है, जिससे उनकी स्टेट्स का से जो है वो पार्लियामेंट में बड़ा बने। तो चलिए ये हमारा आज का आर्टिकल था। अब आते हैं न्यूज़ अपडेट की ओर। तो Jordan में 9000 पुराना एक धर्मस्थान, एक श्रीन यहाँ पर मिला है जिसका नाम है डेजर्ट काइट। Jordan और फ्रेंच आर्कियोलॉजिस्ट जो है ये खुदाई कर रहे थे तो उन्हें इस खुदाई में यह प्राप्त हुआ है एक श्रीन। उसके बाद में जो दूसरी खबर है crypto product के बारे में है। एक न्यू रूल्स आए हैं क्रिप्टो को लेकर यहाँ पर, जिसमें यहाँ पे क्रिप्टो की बारे में जो नुकसान है उसे बताना महत्वपूर्ण रखा गया है। तो सारे जो वर्चुअल डिजिटल एसेट्स है उसके लिए एक नया गाइडलाइंस आया, आया है। काफ़ी समय इसको लेकर प्रश्न भी पार्लियामेंट में पूछे गए थे और उसके बाद में अंत में सरकार एक न्यू रूल्स के साथ में आ गई है क्रिप्टो के एडवर्टाइजमेंट को लेकर। अंत की जो न्यूज़ अपडेट है वो ये है कि MILAN 2022 जो मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है Indian Navyी की, ये 25 फरवरी अर्थात कल से शुरू होने वाली है। दो फेसेस में चलेंगी, पहले 25 से 28 और दूसरी 1 मार्च से 4 मार्च के बीच में। यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत एक बड़ी नवल एक्सरसाइज है, भारत की बहुत बड़ी एक नवल एक्सरसाइज है जिसमें अलग-अलग 40 कंट्रीज के वॉरशिप और हाई लेवल डेलीगेशन पार्टिसिपेट करते हैं। चलिए अब आते हैं Legal news की ओर। तो यहाँ पर Supreme Court ने नागालैंड की गवर्नमेंट को फटकार लगाते हुए कहा है कि 33% रिजर्वेशन जो है वो महिलाओं को लोकल बॉडीज में देना जरूरी है। अगर ऐसा नहीं करती है नागालैंड गवर्नमेंट तो ये कोर्ट की अवमानना होगी। उसके अलावा जो दूसरा महत्वपूर्ण निर्णय दिया गया कल के दिन Supreme Court के द्वारा वो ये था कि आर्टिकल 32 का आप इस्तेमाल FIR या क्रिमिनल प्रोसीडिंग को खत्म या क्वैश करने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। सेक्शन 482 के अंतर्गत हाई कोर्ट आप जा सकते हैं अगर आपको टू मीन्स ऑफ जस्टिस अगर कुछ पाना है तो इनहेरिट पावर होती है हाई कोर्ट के पास में सेक्शन 482 ऑफ सीआरपीसी के अंतर्गत। लेकिन वही आर्टिकल 32 के अंतर्गत अगर आप जाते हैं क्वैश करने के लिए FIR जो कि 482 के अंतर्गत होती है हाई कोर्ट में, उस ही तरह बार आप आर्टिकल 32 को इस्तेमाल करते हैं Supreme Court में FIR और क्रिमिनल प्रोसीडिंग को खत्म या क्वैश करने के लिए, तो ये मान्य नहीं होगा, ये Supreme Court ने निर्णय दिया है। तो चलिए आज का हमारा जो एनालिसिस है, न्यूज़ एनालिसिस, एनालिसिस है वो यही समाप्त होता है। मुझे सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you, stay tuned to lawsikho.